Kalyug के श्रवण भगवान की।
आपने बचपन में shravan kumar की कहानी जरूर सुनी होगी, हो सकता है आपने किताबों में भी पढ़ा होगा, लेकिन क्या आप यकीन करेंगे कि Kalyug में भी shravan kumar होते हैं? तस्वीरें आप खुद देख लीजिए। bihar के जहानाबाद के रहने वाले चंदन कुमार और उनकी पत्नी रीना देवी माता पिता को देवघर ले जाने के लिए shravan kumar बन गए और बाबा धाम की 105 किलोमीटर की लंबी यात्रा पर निकल पड़े। सुल्तानगंज से जल भरकर दोनों ने देवघर के लिए प्रस्थान किया। इस दौरान चंदन कुमार ने बताया कि हम हर महीने सत्यनारायण व्रत रखते हैं और उसी दौरान मन में इच्छा जाहिर हुई माता पिता को बाबा धाम की पैदल तीर्थ कराने की, लेकिन माता और पिता वृद्ध हैं तो ऐसे में 105 किलोमीटर की लंबी यात्रा पैदल करना संभव नहीं था। चंदन ने बताया कि इसके लिए मैंने अपनी पत्नी रीना देवी को बताया, उन्होंने इसमें अपनी भागीदारी देने की हिम्मत दी। इसके बाद दोनों निकल पड़े। दोनों का कहना है कि यात्रा बहुत लंबी है, समय भी लगेगा, लेकिन इस यात्रा में हम जरूर सफल होंगे।
श्रवण भगवान की, Kalyug के श्रवण भगवान की।